अपने बारे में ना किसी पीर से पूछो, ना किसी फकीर से पूछो, बस कुछ देर आंख बंद करो और अपने ज़मीर से पूछो कि मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे पेरेंट्स ने मुझे कॉलेज में क्या करने के लिए भेजा है, मैं उन्हें कैसी लाइफ दे सकता हूँ, क्या वो मुझसे एक्सेप्ट कर रहे हैं कि मैं फार्मेसी करने के बाद उनके लिए क्या कर पाऊंगा। बस आपको थोड़ी देर आंख बंद करके अपने आप से पूछना है कि मैं क्या कर रहा हूं, आपको सारे आंसर मिल जाएंगे और मैं क्या कर सकता हूं। Because मैं आपको हमेशा बोलती हूं, जो आप सोच सकते हो वो आप कर भी सकते हो। दिमाग के पास इतनी कैपेसिटी है, सारी चीजें आपके इर्द गिर्द है, बस आपको एक्सेप्ट करनी है, बस आपको वहां तक पहुंचना है, आपको वो हासिल करनी है। दिमाग के पास इतनी शक्ति होती है, अगर उसने सोच लिया कि वो उसकी कैपेसिटी इतनी है, अगर उसने सोच लिया कि मुझे सुबह चार बजे नहीं जगना है तो वो नहीं उठेगा। लेकिन अगर आपने उसे ये फील करवा दिया, ये रियलाइज करवा दिया कि चार बजे उठना तेरे लिए जरूरी है, तो वो चार बजे उठेगा। अगर आपने उसे एक ऐसा इंटरेस्ट, एक ऐसा फैक्ट दे दिया कि ये चार बजे उठना क्यों जरूरी है, अगर आपके पास एक परफेक्ट आंसर होगा, जब आपके पास ही आंसर नहीं होता, आपके मन के पास ही आंसर नहीं होता, तो दिमाग तो इतना आलसी है कि बस वो बैठा ही रहेगा। फिर तो आपको उसे एक स्पेसिफिक आंसर देना है कि तुझे इसलिए चार बजे उठना है और अगर तू चार बजे उठेगा तो फिर तुझे ये हासिल हो जाएगा। तो ये उसे समझाना है। Hey everyone, Sakshi Rajput here and welcome to BSP Pharmacy. Future of Pharmacy, pharmacy ka future क्या है, आने वाले टाइम में एक फार्मासिस्ट कहां पे स्टैंड करेगा, कुछ तथ्य, कुछ फैक्ट्स आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। देखिए, फार्मेसी फील्ड जो है वो आने वाले टाइम में बहुत ग्रो करेगा, no doubt. Future of pharmacy बहुत ही ब्राइट है, लेकिन pharmacy ka future ब्राइट है, क्या फार्मासिस्ट का फ्यूचर ब्राइट है? Because आप चार साल बाद, तीन साल बाद, दो साल बाद, एक साल बाद, या फिर शायद आप हो रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, राइट? तो आपका फ्यूचर क्या है, राइट? अब देखिए क्या हुआ, एक स्टूडेंट ने एक वीडियो पे कमेंट किया था, मुझे अभी याद आया जस्ट, उसमें उसने बोला कि मैम कोई मेरा वीडियो था फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से related, pharmacy council of Uttar Pradesh से रिलेटेड, तो उसमें मैंने ये बोला हुआ था कि डेढ़ साल हो गया रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किए हुए, लेकिन अभी तक हमारा रजिस्ट्रेशन नहीं आया है, राइट? सो एक स्टूडेंट ने कमेंट किया उस वीडियो के नीचे कि मैम आप और फार्मेसी फील्ड में क्या कर पाओगे जब आप अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन ही नहीं करवा पाए हो। तो ऐसे स्टूडेंट्स को मैं ये बोल दूं, सबसे पहले तो आप लोगों को टीचर से बात कैसे करना है उसकी सेंस होनी चाहिए, राइट? क्या कमेंट करना है उसकी सेंस होनी बहुत ज़रूरी है कि आप क्या लिख रहे हो, राइट? यहाँ खड़ा होना कैमरे के सामने और वहां पे बैठ के कमेंट टाइप कर देना, दोनों में धरती और आसमान का फर्क है। तो पहले तो मैं ऐसे लोगों के लिए, ऐसे स्टूडेंट के लिए, आप लोगों की BSP PHARMACY को कोई जरूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है। बेटे बात उसमें करप्शन की हो रही थी कि इंडिया में, यूपी में इतना करप्शन है, और जितना मैं BSP PHARMACY इस टॉपिक के बारे में, इतने सेंसिटिव टॉपिक्स के बारे में बात करता हो तो मेरे सामने लेके आओ कि हाँ मैम ये, ये बंदा, ये चैनल, ये कोई भी अथॉरिटी इस चीज के लिए बात करती है तो आप मुझे बता देना। लेकिन हम अगर यहाँ पे खड़े होकर बात कर रहे हैं तो आप लोगों को उसमें भी दिक्कत है। डेढ़ साल से अगर रजिस्ट्रेशन नहीं आया तो किसकी गलती है? फार्मेसी काउंसिल ऑफ उत्तर प्रदेश की गलती है या मेरी गलती है? अगर मैं वहां पे जाके पंद्रह हजार बीस हजार रुपए दे दूं तो रजिस्ट्रेशन मेरा आ जाएगा, चार दिन में आ जाएगा, पांच दिन में आ जाएगा। लेकिन अगर कोई एक्शन नहीं लिया, अगर किसी को रिश्वत नहीं दी, तो शायद आप रिश्वत खो रही हो, जिसने नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट किया था। तो पहले सोच समझ के तब कमेंट किया करें, सारे फैक्ट सारे तथ्य जान के तब कमेंट किया करें, राइट। और भी बहुत सारी चीजें हो रही हैं, वो भी मैं कैमरा के सामने बताने वाली हूँ जल्द ही। दो चार चीजें और भी हैं जिनके ऊपर डिस्कस करेंगे, कौन कर रहा है, क्या हो रहा है, don't know, ठीक है जी। सो सोच समझ के कमेंट किया करें, क्योंकि BSP PHARMACY को ऐसे लोगों की, ऐसे स्टूडेंट्स की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। आपको अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करो, ना लगे अनसब्सक्राइब करो, लेकिन प्लीज हेट्स मत फैलाओ, ठीक है। BSP PHARMACY ने शुरुआत की है फार्मेसी फील्ड में कुछ अच्छा करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और अगर भगवान ने चाहा तो वहां तक पहुंच भी जाएंगे। और हमने यही संकल्प लिया है कि BSP PHARMACY के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन्हें फ्यूचर में एक बेस्ट फार्मासिस्ट बनाए, बस यही संकल्प है हमारा, उसी के लिए निरंतर काम करिए टीम। आप लोगों के लिए न्यू एप्लीकेशन बनवाया गया BSP PHARMACY ऑफिशियल, क्योंकि स्टूडेंट्स को BSP PHARMACY ऐप पे लाइव क्लासेस लेने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी, डाटा ज्यादा कंज्यूम हो रहा था, बच्चे लाइव क्लास नहीं अटेंड कर पा रहे, सिर्फ आप लोगों की वजह से, वरना हमारा कोई नुकसान नहीं हो रहा था। आपसे हमने पैसे ले लिए, कोर्स आपने खरीद लिया, बस काम खत्म हो गया हमारा, लाइव क्लास चल रही है, डाटा आपका खत्म हो रहा है, उसमें हमारी क्या दिक्कत है। लेकिन फिर भी आप लोगों के कंफर्ट के लिए दूसरा ऐप बनवाया गया जिसमें कि आपका डाटा ज्यादा कंज्यूम ना हो, आपको शॉर्ट्स का फीचर मिले, आपको बाकी फीचर्स मिले। सो BSP PHARMACY सिर्फ अपने स्टूडेंट्स के बारे में सोचता है, तो जो हेटर्स हैं वो प्लीज हमसे दूर रहें, right. Future of pharmacy, future of pharmacy, देखिए मैं आपको दो चीजें बताऊंगी। फार्मेसी का फ्यूचर जो है वो बहुत ब्राइट है, बट क्या एक फार्मासिस्ट का फ्यूचर ब्राइट है, उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। फार्मेसी फील्ड की ग्रोथ जो है वो निरंतर बढ़ रही है, कोविड के बाद तो बहुत ज्यादा ग्रोथ हो रही है, लेकिन एक फार्मासिस्ट क्या उसकी ग्रोथ होगी जब आने वाले कुछ सालों में, दो से तीन साल में ही मुझे लगता है कि फार्मेसी का जो ये, अ, प्रोफेशन है, फार्मेसी का जो क्रेज है वो पीक पे पहुंच जाएगा। हर घर में जब फार्मासिस्ट होगा तो कहाँ कंज्यूम होंगे इतने फार्मासिस्ट। हर बंदा फार्मा, अ, हर घर में अगर कोई कोर्स कर रहा है बंदा, अ, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं कोई डी फार्मा वाला या बी फार्मा वाला मिल ही जा रहा है आज के टाइम पे, ठीक है। पहले दूर दूर तक भी गांव में कोई फार्मेसी के बारे में, फार्मासिस्ट के बारे में नहीं जानता था, लेकिन अब हर बंदा ये सोच रहा है कि ट्वेल्थ के बाद फार्मेसी कर लो, कुछ नहीं होगा तो अपना मेडिकल स्टोर खोल लेंगे। अरे इतने मेडिकल स्टोर खुलेंगे तो फिर भाई कैसे होगा, चलेंगे कैसे वो, है ना। इतने स्टार्टअप्स होंगे तो वो चलेंगे कैसे? स्टार्टअप्स चलने के लिए भी तो डिस्टेंस मेंटेन होना चाहिए। तो ये चीज़ें हो रही हैं। उसके अलावा ठीक है, जो अच्छे से पढ़ के अगर फार्मासिस्ट बनता है तो आने वाले टाइम में सिर्फ उन्हीं की डिमांड होगी जो कि पढ़ के आया है, डिग्री धारकों की कोई डिमांड नहीं होगी। और ऐसे बंदों की भी कोई डिमांड नहीं होगी जो कि चार साल तक कंटिन्यू जा रहे हैं कॉलेज में, क्लास अटेंड भी कर रहे हैं, लेकिन वहां पे जाके सिर्फ मौज मस्ती की है, सीखा कुछ नहीं है, ऐसे बंदों की भी कोई डिमांड नहीं होगी। सिर्फ पैसे दे के डिग्री वालों की तो कोई डिमांड होगी नहीं, ऐसे बंदों की भी नहीं होगी, ऐसे बंदों की तो और ज्यादा नहीं होगी। Because जो पैसे देके डिग्री ले रहे हैं कम से कम वो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस तो ले रहे होंगे, वो एजेड पर्सन है, उनके पास एक्सपीरियंस है, अपना खुद का काम है, इसलिए पैसे देके डिग्री ले रहे हैं। लेकिन आपके, आप तो पैसा भी बर्बाद करवा रहे हो घर वालों का, कॉलेज में जाके कुछ सीख भी नहीं रहे हो, कहीं अगर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में कुछ सीखने की चीजें तो वो भी नहीं कर रहे हो, चार साल बाद पता चलेगा आपको लेबर की नौकरी भी नहीं देंगे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री वाले। तो ये बात ध्यान रखो, इतने फार्मासिस्ट कंज्यूम कहाँ होंगे? तो जो काबिल होगा सिर्फ उसी को नौकरी मिलेगी, उसी को रोजगार मिलेगा, बाकी आप लोग ऐसे ही डिग्री लेके घूमोगे। जो हाल अब से पाँच से छह साल पहले बीटेक वालों का हुआ था, इंजीनियरिंग का हो रहा था, वही हाल आने वाले टाइम में फार्मासिस्ट का होना है। तो इसमें गलती नहीं है किसी की, ठीक है। मैं ये नहीं बोलूंगी फार्मेसी फील्ड खराब है, नहीं, आप आओ, अच्छे से पढ़ो, कुछ गेन करो। जो सब्जेक्ट्स आपके हैं, कम से कम ऐसे स्टूडेंट मैंने देखे हैं जिनसे अगर सब्जेक्ट के नाम पूछने लगो तो नाम नहीं पता। कुछ सब्जेक्ट तो जो कोविड में पास हुए हैं, तीन सेमेस्टर जिनके कोविड में निकल गए, दो से तीन सेमेस्टर, मतलब उन बंदों को six semester, seven semester, eight semester या फिर जिस भी सेमेस्टर के एग्जाम उन्होंने कोविड में दिए हैं उनके नाम तक नहीं पता, बस बैठ के ऐसे पेपर दे दिए। तो इस तरीके से अगर काम होगा, ऐसे फार्मासिस्ट बनेंगे तो फिर क्या होगा? फिर तो कुछ भविष्य ही नहीं है भारत का, फार्मेसी का कुछ फ्यूचर ही नहीं है, फार्मासिस्ट का कुछ फ्यूचर नहीं है। ऐसे फार्मासिस्ट जो बिना पढ़े बन रहे हैं, ठीक है। कॉलेज जाओ, ये निरंतर सोचते रहो, डेली सोचो कि हमारे माँ बाप ने कितनी मेहनत करके हमें यहाँ भेजा है। बस एक चीज अपने दिमाग में रखो, सारे काम करो। मैं बोलती हूँ कॉलेज लाइफ एंजॉय करना बहुत जरूरी है, इसके बाद तो स्ट्रगल फेज शुरू हो जाएगा, लेकिन पहले नंबर पे अपनी पढ़ाई, पहले नंबर पे अपना स्टडी, पहले नंबर पे अपने मार्क्स, पहले नंबर पे ये चीज कि आपको आगे लाइफ में करना क्या है, वो टारगेट सेट, और एक ग्राफ बना लो कि आप अपने टारगेट के कितने करीब हो, आप इस टारगेट तक पहुंचने के लिए आपको कौन-कौन से स्टेप्स लेने पड़ेंगे, ये आपको बनाना पड़ेगा बेटा, आज बैठ के बनाना पड़ेगा। इसके लिए आपको टाइम नहीं मिलेगा, कोई नहीं देगा टाइम। चार साल बाद अगर सोचोगे करना क्या है लाइफ में तो फिर सोचते रह जाओगे। आठ दस हजार की नौकरी करोगे, आठ दस हजार की नौकरी करोगे ना दो तीन साल, तब जाके वो पंद्रह सोलह बीस पे पहुंचेगी। सोच के देखो बीस हजार में कुछ नहीं होता। एक दुकान पे चले जाओ, ढंग के कपड़े लेने लगो, दस हजार रुपए ऐसे साफ हो जाते हैं एक सिंगल बंदे के। दस हजार का पता नहीं चलता अगर ढंग की दुकान से कपड़े लेने लगो तो। खुद सोचो, अगर आठ दस हजार की नौकरी करनी है तो घर वाले फिर से आपको पैसा भेजेंगे जहां पे रह के आप जो नौकरी करोगे, आपके खर्चे के लिए भी खर्चा भी नहीं निकलेगा इतने पैसे में। तो स्ट्रगल जो है वो अगर आपको पूरी लाइफ नहीं करना है तो इन चार साल में सब काम करो, लेकिन पहले नंबर पे अपनी स्टडी को रखो, टारगेट सेट करो कि चार साल बाद करना क्या है, राइट? ठीक है जी। तो आने वाले पांच से दस सालों में क्या होने, देखो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज जा रही है, पूरी ग्रोथ हो रही है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की, पूरी ग्रोथ हो रही है, कोई नहीं रोक सकता फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज के ग्रोथ को, कोई नहीं रोक सकता। आने वाले टाइम में बहुत आगे जाएगी। लेकिन ये Future Of Pharmacy है, ना कि ये फ्यूचर ऑफ फार्मासिस्ट। उसके लिए आपको सोचना पड़ेगा कि आपने अपना फ्यूचर कैसे बनाना है। कंपनी जब एम्प्लॉय सामने बैठता है तो वो ये देखती है कि ये मेरे कितने काम आएगा, और उस हिसाब से वो आपको सैलरी ऑफर करती है, उस हिसाब से वो आपको काम देती है। तो आपने अपने आप को इन्वेस्ट करना है इन चार सालों में, ठीक है, अपने ऊपर टाइम इन्वेस्ट करना है। आप अपने लिए ही तो कर रहे हो, किसी और के लिए थोड़ी कर रहे हो। खुद सोचो, चलो माँ बाप के बारे में बाद में सोचना, पहले खुद के लिए सोचो। क्या आप एक लग्जरी लाइफ जी पाओगे? नहीं। इंडिया में कितने लोग हैं, बल्कि दुनिया में कितने परसेंट लोग हैं जो कि लग्जरी लाइफ जी रहे हैं, कितने लोग हैं बताइए, खुद सोच के देखो कितने परसेंट, मात्र एक परसेंट, मात्र एक परसेंट या फिर एक परसेंट से भी कम जो लग्जरी लाइफ जी रहे हैं। तो आप अगर उन एक परसेंट में आना है तो आपने देखा ना नाइन्टी नाइन परसेंट आप पीछे हो, राइट? तो वो नाइन्टी नाइन परसेंट आपको कैसे आगे जाना है उसके लिए बहुत मेहनत करनी होगी। ऐसे नहीं मिलता है करियर, ऐसे नहीं बन जाता है कि डिग्री ले आओ मैं नौकरी दिलवा दूंगा। कौन है वो नौकरी दिलवाने वाला, बताओ जरा, मुझे मिलवाओ उससे। डिग्री ले आओ मैं नौकरी दिलवा दूंगा, डिग्री से कोई कंपनी नौकरी नहीं देती, देखती है बंदे में स्किल्स क्या है, ठीक है जी। सो फ्यूचर मैंने आपको बता दिया फार्मेसी का, pharmacy ka future बहुत बढ़िया है, लेकिन फार्मेसी, फार्मासिस्ट का फ्यूचर, आपका फ्यूचर आपके हाथ में है कि आपको उसे कैसा बनाना है, राइट। चलिए जी ठीक है, एक अच्छा फार्मासिस्ट बनने के लिए BSP Pharmacy ने शुरुआत की है कि हाँ आपको एक अच्छा फार्मासिस्ट बनाए, आपको आपके फ्यूचर में क्या करना है। और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स भी हैं, बहुत सारी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स हैं। देखिए क्या है, BSP Pharmacy ने इस बार डिसाइड किया है कि जब रिजल्ट आ जाएगा हमारे स्टूडेंट्स का, फर्स्ट सेम को टारगेट किया है, थर्ड सेम वाले स्टूडेंट्स भी इसमें शामिल होंगे, क्योंकि फर्स्ट सेम का जब रिजल्ट आएगा, हमारे स्टूडेंट्स का जब रिजल्ट आएगा, जिस भी स्टूडेंट के, ठीक है जी, ये बात नोट कर लेना, मैं बोल रही हूँ, जिस भी स्टूडेंट के 90% के अबाव आएंगे BSP Pharmacy से पढ़ के, उस स्टूडेंट को पर्सनली हम अपने ऑफिस में बुलाएंगे, इनवाइट करेंगे, उसको यहाँ पे रखेंगे, उसका पूरा एक्सपीरियंस लिया जाएगा कि भाई कैसा एक्सपीरियंस रहा BSP PHARMACY के साथ, सारी चीज़ें। वो अपना रिजल्ट भी शो करेगा, अपना खुद का इंटरव्यू भी देगा, सारी चीज़ें होंगी। साथ ही साथ बहुत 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 बड़ा गिफ्ट हैम्पर हम देने वाले हैं अपने उस स्टूडेंट को। पर्सनली आपको इन्वाइट किया जाएगा, आपके आने की, खाने पीने की, रहने की सबकी सुविधा BSP PHARMACY की तरफ से की जाएगी। That is important announcement from BSP Pharmacy. एक, एक स्टूडेंट हो, दस हो, बीस हो, पचास हो, जिसके भी नाइन्टी परसेंट के अबाव आएंगे उन स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा हमारे ऑफिस में। पर्सनली आप लोगों को आना है और आपका मीटअप होगा टीम BSP PHARMACY से, आपके सारे टीचर्स से, और उसके अलावा आपका एक्सपीरियंस भी लिया जाएगा और बाकी स्टूडेंट्स को भी आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना। तो आज से ही मेहनत करनी शुरू कर दो। आप लोगों के लिए ये एक बहुत ही सुनहरा मौका होगा। और गिफ्ट हैम्पर में क्या होगा वो तो आप यहाँ पे आके देख देख ही लोगे कि आप लोगों के लिए कौन-कौन से गिफ्ट्स अवेलेबल करवाएगा BSP Pharmacy. Okay dear student, then मिलेंगे नेक्स्ट ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। सो, अगर चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी ही लाइव क्लासेस स्टार्ट होने वाली है यूट्यूब चैनल पे, free of cost. Model papers solve करवाना स्टार्ट हो गया है हमारी ऐप BSP PHARMACY ऑफिशियल पे जाके विजिट करें, कोर्सेज में ज्वाइन करें। और पेन किलर बैच आपके सारे पेन दूर करने के लिए आया है, जिसमें मात्र एक महीने में आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन करवाई जाएगी। कोर्स बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है, फटाफट जाके कोर्स में ज्वाइन करो, जिसका प्राइस ओनली फोर नाइन नाइन है। फटाफट जाके ज्वाइन करो। डेली बेसिस पे live classes, notes, important question, recorded lectures, everything आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा उस कोर्स के अंदर। सो जाके विजिट करें। Thank you so.